Adobe Audition in 20 minute. चाहे आप गेमर हैं, चाहे आप न्यूज़ के रिलेटेड वीडियो बना रहे हैं या क्रिकेट के रिलेटेड वीडियो बना रहे हैं, मींस के आप यूट्यूब पर ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो ये 20 मिनट का क्लास आपको लाजमी लेना चाहिए। वैसे अगर हम पूरे Adobe Audition को डिस्कस करने लग जाए तो दो तीन चार घंटे में भी ये पूरा का पूरा डिस्कस नहीं हो सकता, लेकिन वो सारी चीज़ें जो कि एक आम कंटेंट क्रिएटर के लिए मस्ट है, सिर्फ वही हम डिस्कस करने वाले हैं आज की वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, तो सबसे पहले मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ अपना audition, और audition ओपन करने के बाद सबसे पहले जो आपको नज़र आएगा वो होगा आपका इंटरफेस, विंडोज़ वगैरह। तो यहाँ ये लाल बटन आपको नज़र आ रहा है ना, यहाँ से आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी। रिकॉर्डिंग हम करेंगे यहाँ से, और फिर मैं आपको समझाऊंगा कि ये अगर वीडियो का जो विंडो है या लेवल का जो विंडो है, ये अगर आपसे फॉर एग्जांपल अगर किसी बाई मिस्टेकनली आपसे गायब हो गए तो इनको आप किस तरह से वापस ला सकते हैं। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, जैसे ही हम क्लिक करेंगे एक न्यू विंडो शो हो जाएगी। यहाँ पर हमें पूछा जाएगा कि भाई अब जिसके लिए आप फॉर एग्जांपल मैं यहाँ इमरान खान के नाम से उनके लॉन्ग मार्च पर मैं एक गुफ्तगू करना चाहता हूँ, तो मैं इमरान खान लिख लेता हूँ। रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई। रिकॉर्डिंग मैं यहाँ पर कर लूँगा थोड़ी बहुत, और अभी आपको मैं सुनवा देता हूँ कि मैंने क्या रिकॉर्ड किया है।
अस्सलाम वालेकुम जी, और आपको एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ देनी थी कि लॉन्ग मार्च का फाइनली ऐलान हो चुका है।
तो ये देखिए, ये लेवल क्या दिखाता है, लेवल आपकी दिखाता है फॉर एग्जांपल कि आपकी आवाज़ जो है, आपकी रिकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा तेज़ है या लो है।
अस्सलाम वालेकुम जी।
ये जगह बहुत ज़्यादा तेज़ है तो यहाँ पर आपको देखिए एक रेड नज़र आ रहा है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तेज़ है। अच्छा, मेरी वॉल्यूम अगर आप देखें तो ये फुल है, इसको आप लो करेंगे ना तो ये जो मैंने रिकॉर्ड की है ना ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लो है, तो इसको नॉर्मलाइज हम कर सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम जी।
ये स्टार्ट में जो मैंने जगह छोड़ी हुई है ना, इसकी भी एक वजह है। इसकी क्या वजह है अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसकी क्या वजह है। लेकिन let's say अगर ये चीज़ें आपसे गायब हो गई तो आप आएंगे विंडोज़ में, विंडोज़ पर आप क्लिक करेंगे तो अगर आपसे फॉर एग्जांपल ये देखिए एडिटर, यहाँ पर इसके नाम भी लिखे होते हैं, एडिटर वीडियो जो है अपना लेवल्स, तो यहाँ पर भी वही नाम लिखे होते हैं। देखिए एडिटर हमारा अगर गायब हो गया, इस तरह से आप आ गए तो आप कहेंगे भाई ये कौन सा audition है। तो इसका बहुत ही सिंपल सोल्यूशन है कि आप ऊपर विंडो में जाएंगे और यहाँ से आप एडिटर ढूंढेंगे या सारों पर आप चेक लगा दें तो आपके काम की चीज़ें आ जाएंगी, उस पर आपको अंदाज़ा हो जाएगा ये कौन सी चीज़ है, ये कोई बला नहीं है, यहाँ से कोई धमाका नहीं होगा। आप दोबारा से चेक हटा देंगे। ये देखिए लेवल मैंने हटा दी, अब दोबारा से मैं चेक लगा दूंगा, कोई धमाका नहीं हुआ, सिंपल।
कुछ नहीं होगा भाई इसमें, आप जाएं ढूंढे, कुछ गलत करें, कुछ भी करें, सीखें। ये जगह मैंने क्यों खाली छोड़ी हुई है, क्योंकि audition जो है ना चंद सेकंड के लिए वो आ, जो बैकग्राउंड नॉइज़ होता है वो डिटेक्ट नहीं करता। पहले दो तीन सेकंड के लिए वो डिटेक्ट कर लेता है, उसके बाद वो निकालना शुरू कर देता है। Let's say कि ये जगह अगर मैं मुकम्मल साइलेंट करना चाहता हूँ, जो कोई ऐसी जगह अगर है, ये देखिए इसमें थोड़ा बहुत नॉइज़ है, आप वॉल्यूम पुल करके सुनेंगे ना तो आपको सुनाई देगा कि इसमें कौन सा नॉइज़ है। अच्छा, ये जो इस तरह से मैंने जूम कर दिया ना, ये आप प्लस दबाएंगे कीबोर्ड पर तो ये जूम होगा, माइनस दबाएंगे तो ये जूम आउट होगा। Zoom in zoom out, simple plus and minus से। ये जगह अगर मैं साइलेंट करना चाहता हूँ तो सेलेक्ट करूँगा, सिंपल राइट क्लिक करके साइलेंट कर दूंगा, बस ये बिल्कुल साइलेंट होगा।
अस्सलाम वालेकुम जी, और आपको एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ देनी थी कि लॉन्ग मार्च का फाइनली ऐलान हो चुका है।
लेकिन अगर आप देखें ना तो बैकग्राउंड में फिर भी नॉइज़ आ रहा है, तो हम क्या करेंगे कि इनको सेलेक्ट ऑल करेंगे, इफेक्ट्स में जाएंगे, यहाँ से हम आएंगे भाई noise reduction एंड रेस्टोरेशन में, और नीचे होगा एडेप्टिव noise reduction, उस पर क्लिक करेंगे। हाई क्वालिटी आपका मूड यहाँ पर इसका चेक होना लाजमी है ताकि ये बिल्कुल हाई क्वालिटी पे बैकग्राउंड नॉइज़ हटाए, और अप्लाई पर आप क्लिक करेंगे एंड बूम, ये हो गया आपका।
अस्सलाम वालेकुम जी, और आपको एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ देनी थी कि लॉन्ग मार्च का फाइनली ऐलान हो चुका है।
मुझे तो अंदाज़ा इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने हेडफोन पहने हुए हैं और फुल हाई वॉल्यूम पे। अच्छा, ये देखिए फुल हाई वॉल्यूम है। अब यहाँ पर देखें कि ये फुल हाई वॉल्यूम है फिर भी इतना तेज़ नहीं है। तो अगर फॉर एग्जांपल let's say कि आपका वॉइस जो है वो बहुत ज़्यादा लो रिकॉर्ड हुआ है, तो आप जाएंगे इफेक्ट पर, इफेक्ट पे आप नीचे आएंगे और यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे filters and EQ. Filters and EQ पर आप आएंगे, सॉरी फिल्टर्स एंड EQ पर नहीं, आप आएंगे कंप्रेशन पर, और कंप्रेशन में आप आएंगे नॉर्मलाइज पर। नॉर्मलाइज पर आप आएंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे अप्लाई पर, नॉर्मलाइज हो गया। ये देखिए आपके जो इक्वलाइज़र थे वो
अस्सलाम वालेकुम जी, और आपको एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ देनी थी कि लॉन्ग मार्च का फाइनली ऐलान हो चुका है।
ये जहाँ जहाँ पर स्लो था ना वो ऑटोमेटिकली हाई हो गया उसका वॉल्यूम। ये जगह यहाँ पर फिर भी शोर आ रहा है लास्ट में से थोड़ा, तो ये आप सिंपली ये खाली जगह है तो आप डिलीट कर लें इसको, इस तरह जूम आउट कर दे। ये देखिए यहाँ से कंप्लीट आप डिलीट पर क्लिक कर दें, या यहाँ से राइट क्लिक करके भी आप डिलीट कर सकते हैं, साइलेंट कर सकते हैं इसको। बहुत ही सिंपल तरीका है इसका।
अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको समझाता चलूँ, फॉर एग्जांपल लेट से कि यहाँ से ये आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ सिंपल क्लिक करें, डिलीट बटन पर क्लिक करें और डिलीट। ये देखिए वो मैंने डिलीट कर दिया, कंट्रोल जेड मैंने प्रेस कर दिया, दोबारा वापस आ गया। कंट्रोल जेड से आपने अगर कोई गलती से आपसे कुछ हो गया तो कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे। फोटोशॉप वगैरह की तरह ये भी है, तो ये रिवर्स हो जाता है, अंडू हो जाता है। ये जगह आपने फॉर एग्जांपल आपने ये जगह अब वो की आवाज़ आपने सुनी ना, वीडियोस में अक्सर गाली वगैरह होता है या किसी वेबसाइट का या किसी बंदे का नाम होता है, लेकिन उसको हम चाहते नहीं पॉडकास्ट वगैरह में रिकॉर्ड हो जाता है, तो वो हम वो एक ट्यून की आवाज़ से यहाँ से एक जनरेट पे आएंगे, इफेक्ट में, जनरेट में, और ये देखिए ट्यून्स, तो ये ट्यून्स पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके पर प्रेस करेंगे तो जो जो जगह सेलेक्ट होगी उसमें कुछ इस तरह की आवाज़ आएगी आपको। फिर मैं आपको सुना देता हूँ।
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। वैसे मैंने ट्यून उस पर लगा दी है <laughs> लेकिन जस्ट आपको समझाने के लिए लगाया है, तो आप इग्नोर कीजिए। ये देखिए फॉर एग्जांपल, अच्छा ऐसा कर देता हूँ ना मैं, अस्सलाम वालेकुम सिर्फ नहीं भाई आप समझे कि भाई आपने सिर्फ सलाम ही गायब कर दिया, तो मैं पूरा यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा सेलेक्ट कर दूँगा एरिया और उस पर मैं लगा दूँगा तो आपको समझ आ जाएगा। वैसे ना हो कि आपको यही समझ ना आए। अक्सर आपने देखा होगा ना, कोई मुंह से ऐसी बात निकल जाती है कि भाई फिर हम चाहते हैं कि यार वो वीडियो में वो गायब हो जाए, तो उस पर हम इस तरह से एक ट्यून लगा सकते हैं कि हाँ यहाँ पर कुछ कुछ ना कुछ बोला गया है लेकिन उसको बंद कर दिया गया है। समझ आ गया आपको? ये देखिए ये पूरा जगह टोन की आवाज़ आपको आएगी। कंट्रोल जेड दबाकर मैं इसको वापस लेके आऊँगा। आपको मैं जो समझाना चाह रहा हूँ मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। यहाँ से दोबारा हम जनरेट पे आएंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ से हम नॉइज़ जनरेट कर लेते हैं, ओके दबा देते हैं और अब आप सुन ले
को एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग।
तो ये देखिए ये होता है नॉइज़ जनरेट करना। फॉर एग्जांपल आपका अगर कोई काम का है तो ये इस तरह की चीज़ें आती है काम, इसलिए मैं समझा रहा हूँ, नहीं तो बहुत सी चीज़ें हैं जो मैं इसमें छोड़ूंगा, आज नहीं समझाऊंगा। फिर से हम जनरेट में जाएंगे और यहाँ से अगर मैं, चलो मैं स्टार्ट में ही आपको समझा दूँ तो अच्छा होगा। जनरेट पे मैं जाऊँगा, यहाँ से मैं स्पीच पर अगर क्लिक करूँगा तो लेट्स आपको समझ, ये देखिए स्पीच का क्या मतलब होता है कि यहाँ पर आप कुछ भी लिख के ना तो वो आपको ये बोल के देंगे। बोल के कैसे देंगे? फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से लिख लेता हूँ अस्सलाम वालेकुम, उर्दू आप लिखेंगे या कोई और ज़ुबान लिखेंगे ना तो उसकी समझ आपको बहुत मुश्किल से आएगी, क्योंकि ये एक इंग्लिश सॉफ्टवेयर है।
इंग्लिश अगर बोलेगा ना तो आपको भी समझ आ जाएगा और, और कोई अगर सुनेगा तो उनको भी समझ आएगा। लेकिन यहाँ पर अगर मैं फॉर एग्जांपल उर्दू में कुछ लिख लेता हूँ और फिर मैं यहाँ उसको प्ले कर देता हूँ तो आपको समझ नहीं आएगा कि ये कहे कह क्या रहा है। तो फिर मैं इंग्लिश में भी ट्राई कर देता हूँ ताकि आपको समझ आए। ओके पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ये देखिए ये ओवर राइट कर दिया उन्होंने,
Assalamu alaikum G A A P K L I Zabardast News Hey.
आपको समझ आया जिस तरह आप,
Assalamu alaikum G A A P K L I Zabardast News Hey.
अच्छा ज़बरदस्त मुझे सिर्फ समझ आया, बाकी मुझे भी कुछ समझ नहीं आया। तो मैं कंट्रोल जेड करके वापस कर देता हूँ। अब दोबारा आ जाता हूँ यहाँ पर जनरेट स्पीच और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ हेलो एवरीवन, और इंग्लिश आप लिखेंगे ना तो फिर आपको समझ भी आएगा कि भाई ये कह क्या रहा है। तो ये देखिए मैं आपको सुना देता हूँ,
Hello everyone, how are you?
hello everyone how are you, ये देखिए।
Hello everyone, how are you?
तो इस तरह से आप इसमें कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल लेट से आपके कभी आपको ज़रूरत पड़ी तो। अब हम नीचे आ जाते हैं वही अपने कंप्रेशन में। कंप्रेशन में मैंने आपको नॉर्मलाइज तो मैंने आपको दिखा दिया कि भाई नॉर्मलाइज है, इसमें बाकी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन नॉर्मलाइज के अलावा मेरे ख्याल से इसमें आपकी और कोई चीज़ काम नहीं आने वाली। तो क्यों इस पे मैं फजूल में टाइम वेस्ट करूँ। अगर फिर भी आपको चाहिए तो मैं नेक्स्ट क्लास में ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन ये मेरे ख्याल से मुझे 20 मिनट का क्लास मैक्सिमम रखना है। अच्छा, डिले में क्या होगा, डिले में क्या होगा अब मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ से मैं सेलेक्ट कर देता हूँ और मैं जाता हूँ इफेक्ट में और मैं चला जाता हूँ भाई डिले में। डिले पे मैं क्लिक करूँगा तो मेरी मेरे आवाज़ के पीछे एक डिले आवाज़ भी आएगी। अक्सर आपने audio editing में वीडियो में आपने देखा हो ना, तो ये यहाँ से होता है। मैं यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक कर दूंगा और प्ले कर देता हूँ।
अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक ज़बरदस्त
आपने सुन लिया, आपको समझ आ गया होगा,
अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक ज़बरदस्त
समझ आ गया आपको कि ये क्या चीज़ है। आप कोई सा भी चीज़ यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो आपको खुद वो बता देगा कि मैं ये चीज़ हूँ। ये बहुत ही सिंपल सॉफ्टवेयर है। यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल मैं इको पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से मैं अप्लाई कर दूँ तो अब सुनिए
अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक ज़बरदस्त अस्सलाम वालेकुम जी और आप
उससे थोड़ा सा डिफरेंट, उससे थोड़ा सा डिफरेंट है ये, थोड़ा सा। तो जो चीज़ भी आप अप्लाई करेंगे ना वो खुद ब खुद आपको बताएगा कि भाई मैं क्या चीज़ हूँ। यहाँ से हमसे रह गया है एक एनालॉग डिले, एनालॉग डिले भी हम क्लिक कर देते हैं। ये भी उसी तरह का एक डिले है, लेकिन थोड़ा सा एनालॉग
अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक जब
सुनाई देगा आपको।
अच्छा जी, कंट्रोल जेड दबाकर मैं इसको वापस कर देता हूँ और हम अपने नेक्स्ट इफेक्ट की तरफ बढ़ते हैं कि भाई इसमें और क्या-क्या चीज़ें हैं। यहाँ से मैं सेलेक्ट कर देता हूँ, इफेक्ट में मैं चला जाता हूँ और इफेक्ट में मैं जाऊँगा भाई फिल्टर एंड ई क्यू में। यहाँ पर आपको नज़र आएगा पैरामेट्रिक इक्वलाइज़र। पैरामेट्रिक इक्वलाइज़र क्या करता है, फॉर एग्जांपल आपकी ऑडियो है, आप चाहते हैं कि एक ही स्ट्रेट लाइन में चले आपकी कोई म्यूज़िक। अक्सर आपने स्लो मो वगैरह में देखा हो ना, टिकटॉक में आजकल बड़ा ट्रेंड चल रहा है, स्लो म्यूज़िक और ही होती है और वो डायरेक्ट जाके तेज़ होती है, फिर स्लो होती है, फिर तेज़ होती है। तो ये यहाँ से आप कर सकते हैं। आजकल तो वैसे मोबाइल ऐप ने ये काम आसान कर दिया है, लेकिन एक प्रोफेशनल एक बड़ा सॉफ्टवेयर बड़े-बड़े काम करता है। तो यहाँ से आप इसमें audio editing में काफ़ी कमाल कर सकते हैं, वैसे अगर आप ये सीख जाएं तो। बहरहाल ये हमारे इतने काम का नहीं है, क्योंकि इस तरह की चीज़ें तो मेरे ख्याल से आ, एक वीडियो एडिटर टिकटॉक वाले वगैरह वो कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए सॉफ्टवेयर ऑलरेडी अवेलेबल है तो उन पर वो इजीली कर सकते हैं। इस तरह इसको आप हाई लो कर सकते हैं और आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे। इसको मैं एक स्ट्रेट लाइन पर क्लिक करूंगा तो ये हाई लो नहीं होगा, एक स्ट्रेट वाइज चलेगी। ठीक है, I hope मैं मेरे ख्याल से मैं आपको अच्छे से समझा रहा हूँ। अच्छा, नेक्स्ट हम क्या करेंगे कि हम जाएंगे भाई अपने noise reduction एंड रिस्टोरेशन में, क्योंकि बाकी यहाँ से मेरे ख्याल से और कोई हमारी काम की चीज़ है नहीं। ग्राफिक इक्वलाइज़र वगैरह इस तरह से जो है वो काम नहीं आती यूट्यूब वगैरह की वीडियोस के लिए। तो मैं नीचे चला जाता हूँ और यहाँ पर आपको मैंने दिखाया था कि एडेप्टिव noise reduction से आप नॉइज़ हटा सकते हैं। ऊपर आपको जो noise reduction नज़र आ रहा है उसको आपने नहीं छेड़ना, उससे भी हटता है, लेकिन वो थोड़ा सा different type of noise reduction है। यहाँ से इजीली आपके बैकग्राउंड में जो थोड़ा बहुत नॉइज़ आ रहा होता है वो एडेप्टिव noise reduction से हट जाता है। अब हम आ जाते हैं रिवर्ब पे। रिवर्ब क्या काम करता है, मैं अप्लाई कर देता हूँ तो आपको ऑटोमेटिकली वही समझ आ जाएगा कि ये क्या काम करता है। ये बहुत ही सिंपल है भाई। तो मैं यहाँ से अप्लाई कर देता हूँ। सबसे पहले हम लास्ट वाला अप्लाई कर लेते हैं और आपको
को एक ज़बरदस्त
तो समझ आएगा आपको एक हॉल वाला जो ऑडियो है ना आपको वो सुनाई दे रहा है अब यहाँ पर। तो अक्सर इस तरह की ऑडियो या वीडियो एडिटिंग में हम अक्सर हमें दरकार होती है ऐसी audio editing, तो आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं। दोबारा से मैं चला जाता हूँ और अब हम क्लिक कर देते हैं स्टूडियो। स्टूडियो खैर ऑलरेडी मेरा रिकॉर्ड हुआ है एक अच्छे माइक से, तो स्टूडियो में या कुछ इतना ख़ास एडिटिंग नहीं करेगा ये। तो अगर कोई लो क्वालिटी ऑडियो है, कोई लोकल कैमरे से रिकॉर्ड हुई है ना, ये देख, ये देखें ये इतना कुछ ख़ास एडिट नहीं किया इसने, क्योंकि ये अगर लोकल माइक से रिकॉर्ड होती ना तो फिर ये स्टूडियो रिवर्ब देता।
अस्सलाम वालेकुम जी, और आपको एक ज़बरदस्त
मैं यहाँ पर फिर से आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ रिवर्ब पे और अप्लाई कर देता हूँ।
अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक ज़बरदस्त अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक ज़बरदस्त
मैंने मैंने चूँकि हेडफोन पहने हुए ना, तो जो अप्लाई हो रहा है वो मुझे मेरे ख्याल से मुझे समझ आ रहा है। शायद अगर आपका वॉल्यूम फुल है तो आपको एक ऐसे आ रहा है ना कि ये भारी सा हो गया है ये हमारा वॉइस रिवर्ब के साथ। यहाँ पर बाकी आप ये चीज़ें भी क्लिक कर सकते हैं। मैंने आपको बताया ना, ये एक बहुत सिंपल सा सॉफ्टवेयर है, जो चीज़ भी आप अप्लाई करेंगे आपको ऑटोमेटिकली पता लग जाएगा। ये देखिए, ये आपको ऑटोमेटिकली
अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक ज़बरदस्त
ये आपको ऑटोमेटिकली पता लग जाएगा कि भाई ये इस फंक्शन से होता क्या है। सिंपली आप कंट्रोल जेड करेंगे, वापस आएंगे, दोबारा करेंगे तो आपको पता लग जाएगा, कंफर्म हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर मैं आ जाऊँ स्पेशल में तो यहाँ पर आपकी कोई काम की चीज़ नहीं है। मैं यहाँ पर अगर स्टीरियो इमेजरी में आ जाऊँगा तो यहाँ पर भी मेरे ख्याल से आपके कोई काम की कोई चीज़ है नहीं कि मैं आपको समझा दूँ। ये देखिए, मैं आपको क्या समझाने लगा हूँ कि मैं ये देखिए, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपने पहला हिस्सा एडिट कर लिया, दूसरा वाला अभी रहता है लेकिन आपको कोई काम पेश आ गया, तो यहाँ से आप इजीली इसको सेव कर सकते हैं। फिर आप जाके डॉक्यूमेंट में यहाँ पर एडोबी में आके audition में आके इसको ओपन कर सकते हैं। यानी अगर आपकी बहुत ज़्यादा audio editing है, आपने थोड़ा सा हिस्सा एडिट कर लिया तो आप उसको सेव भी कर सकते हैं, फिर आप जाके अपना प्रोजेक्ट ओपन कर सकते हैं। आपने एडिट कंप्लीट कर दिया तो आप एक्सपोर्ट पे आएंगे, फाइल पे आएंगे, यहाँ से आपका एम पी थ्री आपका सेलेक्ट करना लाजमी है। बाकी आपको कोई चाहिए तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन एम पी थ्री जो है हमें चाहिए होता है। और ब्राउज़ करके आप अपना लोकेशन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि मेरा डेस्कटॉप होता है, क्योंकि मैं ऑडियो एडिट कर देता हूँ, वीडियो एडिटिंग के बाद मैं और एडिट कर देता हूँ, तो इसलिए मैं डेस्कटॉप पे इजीली मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपनी एडिटिंग करता हूँ। तो मैं सेव पर क्लिक करूँगा और ओके पर क्लिक करूँगा। यस, यहाँ पर एज it is नाम ऑलरेडी एक ऑडियो मेरे पास सेव हुई है। दोबारा से मैंने कर लिया उसको उसी नाम से, लेकिन यहाँ पर मैंने एक कैपिटल लेटर था, दूसरा कैपिटल नहीं था। ये देखिए, ये इमरान खान के नाम से ऑलरेडी सेव है। एक अगर आप ये देखें, अच्छा ये इमरान,
अस्सलाम वालेकुम जी और आपको एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ देनी थी कि लॉन्ग मार्च का।
अच्छा ये इमरान खान नियाज़ी दरमियान में क्यों आ गया, क्योंकि ये मैं एक बिज़नेस कार्ड का एक tutorial बना रहा था फ़ोटोशॉप का, तो इसलिए मैंने इमरान खान के नाम पे बनाया है ये। आइए देखिए,
तो नाज़रीन कराम फाइनली इमरान खान ने लॉन्ग
ये हमारी वही ऑडियो है, लेकिन इसमें कैपिटल लेटर का फ़र्क है। पहले वाले में कैपिटल लेटर है आई और इसमें दूसरे वाले में नहीं है। लेट से कि यहाँ से मैं इसको उसी नाम से सेव करूँ, एक्सपोर्ट फाइल, और आई को मैं बड़ा कर दूँ, एंड ओके। ये देखिए यहाँ आपको वार्निंग दे रहा है कि भाई ऑलरेडी सेव है, आप सेव करना चाहते हैं। पहले हमें ये वार्निंग नहीं दी गई थी। मैं चाहता हूँ यस, यस उसी के नाम के ऊपर सेव करें, या नो तो नो। यहाँ से मैं दोबारा से आके इसका नाम चेंज कर लेता हूँ, टू लिख लेता हूँ, ओके एंड या कैंसिल, आप जो भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल ये देखिए, अगर मैं चाहता हूँ ये ऑडियो यहाँ से जो है वो थोड़ा सी स्लो स्लो स्टार्ट हो और आगे आगे जाके ये तेज़ होती चली जाए। अक्सर आपने देखा होगा टिकटॉक वगैरह की वीडियो में, म्यूज़िक वगैरह में, और आखिर में क्या होता है कि जो है बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, आखिर में जाके स्लो स्लो जाके ख़त्म हो जाती है। तो उससे आप डायरेक्ट यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ मैं ये डिलीट कर दूँ क्योंकि ये खाली है, इसको तो स्लो या तेज़ आप कर नहीं सकते, तो मैं डिलीट कर देता हूँ। इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ और इसको मैं पकड़ लूँगा। ये देखिए जो आपको नज़र आ रहा है माउस है, सिंपली आप इसको ऐसा ड्रैग करेंगे, इसको ऐसे करेंगे तो ये आपका पेड इन हो गया। मैं आपको सुना देता हूँ तो आपको समझ आ जाएगा कि पेड इन क्या चीज़ है। यहाँ से आप फेवरेट में जाएंगे, यहाँ से भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं fade in fade out.
अस्सलाम वालेकुम जी, और आपको एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ देनी थी कि लॉन्ग मार्च,
ये देखिए ये होता है फेड इन, यहाँ से स्लो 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 करके बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाता है। अब फेड आउट अगर आपने डालना है तो ये देखिए यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है एक रेक्टेंगल, इसको आप पकड़ेंगे और इस तरह ड्रैग करेंगे, ऊपर की तरफ आप माउस करेंगे तो थोड़ा भी डाल सकते हैं, डायरेक्ट आप नीचे डालना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट ऐसे भी डाल सकते हैं, लेकिन कोई इतना ज़्यादा तो नहीं डालेगा। फॉर एग्जांपल लेट से मैं ज़्यादा डाल देता हूँ यहाँ पर और मैं आपको सुना देता हूँ।
मार्च का फाइनली।
ये, ये देखिए ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर बंद हो गया, आवाज़ बिल्कुल अब सुनाई नहीं दे रहा। तो आप इस तरह से बहुत ज़्यादा तो कोई नहीं डालता, आप थोड़ा सा डाला करें या जो भी आपके काम का होगा आपको अंदाज़ा होगा कि भाई आपने कितना डालना है। बाकी उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।